योगो विशिष्यते। ज्ञेयः स नित्य संन्यासी यो न द्वेष्टि न कांक्षति निर्द्वंद्वो हि महाबाहो सुखम बंधात् प्रमुच्यते। सांख्योगो पृथक बाला प्रवदन्ति न पंडिता एकम अप्यास्थिता सम्यक उभयोर्विन्द्यते फलम यत् सांख्यै प्राप्यते स्थानम तद योगैरपि गम्यते एकम सांख्यम च योगम च यः पश्यति स पश्यति। संन्यासस्तु महाबाहो दुःखमाप्तिमयोगतः योग युक्तो मुनिर्ब्रह्म न चिरेणाधिगच्छति। योग युक्तो विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेन्द्रिया सर्वभूतात्मा भूतात्मा कुर्वन्नपि न लिप्यते नैव किंचित करोमीति युक्तो मन्ये तत्त्वविद। पश्यन् शृण्वन् स्पृशन् जिघ्नन् अश्नन् गच्छन् स्वपन् श्वसन् प्रलपन् विसृजन् गृह्णन् निर्मिषन् निमिषन्नपि इंद्रियाणि इंद्रियार्थेषु वर्तन्तीति धारयन् ब्रह्मण्यादाय कर्माणि संगम त्यक्त्वा करोति यः लिप्यते न स पापेन पद्मपत्रमिवाम्भसा। कायेन मनसा बुद्ध्या केवलैन्द्रियैरपि योगिनः कर्म कुर्वन्ति संगम त्यक्त्वा आत्मशुद्धये। इस श्लोक को हम ले रहे हैं, जैसे तो बाहर आगे भी जा चुके हैं। युक्तः कर्म फलम त्यक्त्वा शांतिम आपनोति नैष्ठिकीम अयुक्तः काम कारण फले सक्तो निबध्यते। लेकिन भगवान ने बताया मनुष्य कर्म करता है शरीर से, मन से, बुद्धि से, केवल इंद्रियों से। और सच्चा साधक वही है जो आत्मशुद्धि के लिए कर्म करता है। आत्मशुद्धि के लिए ही शरीर के, मन के, इंद्रियों के कर्म होने चाहिए। यदि इनमें सावधानी नहीं बरती गई तो आत्मशुद्धि नहीं होगी। आत्मशुद्धि जब नहीं होगी तो ईश्वर प्राप्ति भी असंभव है, क्योंकि भगवान ने छठवें अध्याय में निर्णय कर दिया, असंयतात्मना योगो दुष्प्राप इति मे मति। कि हे अर्जुन, योग छः बटे छत्तीस जो असंयमी है उसके लिए योग की प्राप्ति कठिन है। लाखों लोग चलते हैं इस मार्ग में और पहुंच नहीं पाते, क्योंकि दुष्प्राप है। और वशी संयमी होने पर भी उपाय से मिल सकता है, नहीं तो वो भी कठिन है। पहली बात तो संयमी होना ही कठिन है। संयम माने मन का संयम, बुद्धि का संयम, इंद्रियों का संयम, सभी चीज का संयम। भगवान ने चौथे अध्याय में, जिसका नाम है आत्म संयम योग, उसमें छः चार बटा सत्ताईस में सर्वाणि इंद्रिय कर्माणि प्राण कर्माणि चापरे आत्मसंयम योगाग्नौ जुवती ज्ञान दीपिते। सभी इंद्रियों के कर्म, प्राण के कर्म, ये सब संयम अग्नि में हवन किए जाएं। हवन करने का मतलब होता है कि अग्नि में जैसे हवन किया गया, वो जो हवन का पदार्थ था वो जल गया। अग्निवाट, हव्यवाट नाम है अग्नि का। हव्यवाट माने जो चीज़ हवन की गई और वो जल गई, और उस जले भये अंश को देवताओं तक पहुंचाता है अग्नि। हव्य बाट कहते हैं उसको। हमारी तुम्हारी दृष्टि में वो घी या जौ हवन किया गया, वो जल गया, लेकिन जल नहीं गया। वो हव्य बाट अग्नि दूत है, उस द्रव्य को देवताओं तक पहुंचाता है। तो वैसे ही इंद्रियों को संयम अग्नि में हवन किया गया। समझो जरा, कठिन श्लोक है। और उससे इंद्रियां जल गईं, इंद्रियां इंद्रियां नहीं रहीं, हव्य बन गईं, और उसको हव्य बाट अग्नि भगवान तक पहुंचा देता है। यही है सच्चा संयम, आत्मसंयम योग। इंद्रियों को हम संयम की अग्नि में जला दें और ऐसा जला दें कि वो भगवान तक पहुंच जाए। इस बात को भगवान ने छः बट चार बटा छब्बीस में कहा है, चार बटा सत्ताईस में भी कहा है। श्रोत्रादीन इंद्रियाण्यन्ये संयमाग्निषु जुह्वति। आँख, नाक, कान, इन सबको संयम की अग्नि में जला दो। विषयों को भी जला दो। शब्दादीन विषयानन्य इंद्रियाग्निषु, तुम्हारी इंद्रियां ही अग्नि रूप बन जाएं। ये बहुत गंभीर तत्व है। इंद्रियां अग्नि बन गईं और इंद्रियों में जो डाला गया विषय वो भगवान तक पहुंच जाता गया। सभी इंद्रियों के कर्मों को, प्राण के कर्मों को आत्मसंयम योग अग्नि में हवन किया जाए। ये प्राणों के कर्म कैसे हवन किया जाए ये समझो। जैसे सामने लड्डू है, बड़ा अच्छा, उसको देख के मुंह में पानी आता है। क्यों आता है? ये प्राण का कर्म है। प्राण ही पानी को लाता है नीचे मुंह में। ऐसे अलग-अलग विषय हैं। मनुष्य के अंदर जब काम चिंतन होता है तो काम चिंतन से कामवारी कहते हैं, वो नीचे जाता है और स्निग्ध कर देता है, चिकना। ये सबको पता है। भोग नहीं भोगो, केवल चिंतन से ही कामवारी नीचे चला जाता है। तो मनुष्य ऊर्ध्वरेता नहीं हो पाता। सच्चा संयमी ऊर्ध्वरेता होता है। सदा वीर की गति ऊपर चढ़ती रहती है, नीचे कभी नहीं उतरती है, क्योंकि उसका प्राण कर्म सदा ऊपर की ओर रहता है। सर्वाणि इंद्रिय कर्माणि प्राण कर्माणि चापरे, आत्मसंयम योगाग्नौ जुह्वति ज्ञान दीपिते। चार बटा सत्ताईस। काम चिंतन ही न हो तो प्राण की गति नीचे नहीं आएगी। ऐसा संयम आत्म संयम कहते हैं। तो उसी बात को भगवान करें, शरीर से, मन से, बुद्धि से या केवल इंद्रियों से ही हम लोग ऐसा कर्म करें आत्मशुद्धि हो जाए। शरीर से अष्टांग अष्टमैथुन में श्रवणम दर्शनम, हाँ हाँ, श्रवणम कीर्तनम स्मरणम प्रेक्षणम गुह्य भाषणम, श्रवण माने सुनना, कीर्तन माने बात करना, स्त्री पुरुष, और प्रेक्षणम देखना, गुही भाषण माने एकांत में बात करना, ये आठ प्रकार का मैथुन बताया गया है। श्रवणम कीर्तनम के लिए ही प्रेक्षणम गुही भाषणम संकल्पोध्यवसायश्च क्रिया निष्पत्तिरेव च। ये आठों विस्तार से हम नहीं बता सकते हैं, स्वयं समझ लो। देखना तक मना किया गया है, आसक्ति के साथ देखना, इससे अंतःकरण गंदा होता है। इसलिए भगवान ने कहा शरीर से, मन से, बुद्धि से या केवल इंद्रियों से योगी लोग कर्म करते हैं आसक्ति को छोड़ करके। संगम त्यक्त्वा आत्मशुद्ध है, अपनी शुद्धि के लिए। यदि आसक्ति को छोड़ करके हम कर्म नहीं करेंगे तो कभी भी मन शुद्ध नहीं होगा, न बुद्धि शुद्ध होगी, न इंद्रियां शुद्ध होंगी। और उसका परिणाम ये होगा जो अभी बताया छः बटे छत्तीस में कि असंयमी आदमियों को योग दुष्प्राप कठिन है, कभी नहीं मिलेगा। असंयत आत्मा योगो दुष्प्राप इति मे मति। और संयमी को भी उपाय मने कृपा, संयमी हो और पूर्ण कृपा हो तो योग की प्राप्ति हो जाएगी, नहीं तो नहीं होगी। तो हमें आत्मशुद्धि के लिए कर्म करना है, इसीलिए लोग साधु बनते हैं।
शरीर से, मन से, बुद्धि से केवल इंद्रिय माने जैसे देखना है। खाली एक उदाहरण देते हैं, अजामिल बहुत बड़ा संयमी सदाचारी महात्मा था। उसने केवल एक बार देख लिया था रास्ते में कोई भोगी भोग भोग रहा था वेश्या संग के साथ। एक बार देखने से ही वो महापापी बन गया। इच्छा जाग गई उसकी भी और उसका सारा योग नष्ट हो गया, महापापी बन गया एक बार के देखने से। तो इसीलिए भगवान कहते हैं कि अपने ऊपर विश्वास नहीं करो, अपने इंद्रियों पर विश्वास मत करो। ये भगवान ने दूसरे अध्याय में दो बटा साठ में कहा है, यततो यपि कौन्तेय पुरुषस्य विपश्चितः इंद्रियाणि प्रमाथीनि हरन्ति प्रसभम मनः। भगवान ने कहा है विपश्चित माने दो बटा साठ, विप्रकृष्टम पश्यति इति विपश्चित। जो विप्रकृष्ट माने उस पार, भवसागर से पार की बात को देख लेता है, इतना बड़ा विद्वान है, उसको विपश्चित कहते हैं। इतना बड़ा विद्वान भी है और साधन भी कर रहा है, दोनों बातें इकट्ठी हैं, फिर भी इंद्रियां उसको मथ देंगी, पटक देंगी। और जो गंदगी आ सकती है वो कभी नहीं छूटी, न छूटेगी। तो इसलिए भगवान ने कहा केवलैरिंद्रियैरपि, ये जो पाँच बटा ग्यारहवां श्लोक है, ये समझने के लिए दो बटा साठ भी जरूरी है कि इंद्रियां पटक देंगी। जब मनुष्य मनमानापन करता है तो वो इतनी दूर चला जाता है, भगवान अगर कृपा न करे तो लाखों वर्ष की दूरी हो जाती है। इस बात को प्रहलाद जी ने भी कहा है। सातवें स्कंध में, शायद आठवें अध्याय में, संख्या देखना, मतिर्न कृष्णे परतः स्वतो वा मिथो विपद्येत गृहव्रतानाम अदांत गोभीर विषताम तमिश्रम। सात पाँच तीस, सात पाँच तीस। कृष्ण में कभी मन नहीं लगेगा। गृह व्रतानाम माने जो गृहस्थी लोग हैं, अदांत गोभीर विषताम तमिश्रम, क्योंकि इंद्रियों को दमन कर नहीं पाएंगे और वो हमेशा विषयों की ओर दौड़ेंगी, क्योंकि विषय सामग्री पास में है। विषय सामग्री क्या है? पुरुष और स्त्री पास पास में है। वहीं बहू को पीसबो, वहीं सुसर की खाट, और निहुरत आवे चाक पे, सरकत आवे खाट। तो इस तरह से प्रहलाद जी ने कहा है कि कृष्ण में मन कभी नहीं लगेगा। हमारे यहाँ भी ऐसी दुर्घटनाएं हो गईं। अच्छे साधक थे और साधु बनने के बाद भी विवाह कर लिया, और इस जन्म में तो वो स्थिति आनी मुश्किल है। यूँ तो भगवान कृपा कर दे तो सब कुछ संभव है, लेकिन असंभव लगता है। वो इतनी दूर चले गए कि इस जन्म में तो क्या जाने कितने जन्म की दूरी बढ़ गई। अच्छे साधन कर रहे थे, अच्छा संयम चल रहा था, लेकिन सावधानी नहीं रही और जाने कितने जन्म, जन्मों की दूरी पड़ गई है। कहो तो लाखों जन्म की दूरी पड़ जाए। ये श्लोक देख लो, मतिर्न कृष्णे परतः स्वतो वा मिथो विपद्येत गृहव्रतानाम अदांत गोभीर विशताम तमिश्रम पुनः पुनश्चर्वित चर्वणानाम। बार बार चबे को चबाया, एक बार भोगा, दो बार भोगा, कभी तृप्त नहीं होता। चबे को चबाया, उसी खाल को कूटता रहता है मनुष्य, तो उसकी बुद्धि कृष्ण में कभी नहीं लगेगी, क्योंकि स्मृति संप्रमोष हो जाता है। योग शास्त्र के अनुसार सबसे बड़ा नाश है स्मृति का संप्रमोष, चोरी हो जाना। स्मृति संप्रमोष मन चुरा लेता है स्मृति को, और कभी भी स्मृति भगवान में नहीं जाती। ये श्लोक चौथे स्कंद में बाईसवें अध्याय में शायद आया है। इंद्रियैर्विषयाकृष्टैराक्षिप्तम ध्यायता मनः। हैं? तीस, बाईस का तेईस। चेतनाम हरते बुद्धे है स्तंभस्तोयमिय हृदयात। बुद्धि की चेतना मन हर लेता है। फिर कोई माँ कहो, बाप कहो, बाप guru कहो, गोविंद कहो, असर नहीं होता। भ्रश्यत्यनुस्मृतिश्चित्तम ज्ञान भ्रंश है स्मृति क्षय। स्मृति चली जाती है और ज्ञान चला जाता है। तद्रोधम कवया प्राहुरात्मा पन्नवमात्मना, और आत्मनाश हो जाता है। चेतना ही वो शक्ति है जो बुद्धि को पकड़े रखती है।
चेतना चली गई तो स्मृति चली गई, स्मृति चली गई तो हम क्या हैं, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये सब बातें चली जाती हैं, क्योंकि अंधकार आ जाता है। मोह का, मोह की परिभाषा क्या है? चेतना का नाश, अंधकार हो जाता है। अप्रकाशो अप्रवृत्तिश्च प्रमादो मोह एव च। तेरह बटे तेरह। तमोगुण में क्या होता है? अप्रकाश, अंधेरा। जैसे रोशनी में हम लोग रास्ता देखते हैं ठीक से गिर न जाएं, बुद्धि में अब जब अप्रकाश हो जाता है, अंधेरा, तो रास्ता नहीं सूझता। अप्रवृत्ति, प्रवृत्ति नहीं हट जाती है, अप्रमाद आ जाता है। और मोह, ये सब तमोगुण के लक्षण हैं। कोई काम हम लोग शुरू करते हैं, अभी एक सज्जन आए और उनका हमने बीड़ी पीना छोड़ दिया इस katha से, बहुत पुरानी आदत थी, लेकिन थोड़ी देर बाद तमोगुण फिर अटैक करता है, वो अंधेरा कर देता है बुद्धि में, और अंधेरे में दुर्गुण आ जाते हैं। ये तुम्हारी बात हमारी बात नहीं है। हमारे यहाँ मानगढ़ में जाने कितने बार यहाँ संत लोग रहे, नियम बनाया कि कीर्तन करते हुए भिक्षा मांगो, भगवान नाम दान होता है। चार दिन बाद सब ठप हो जाता है। भगवान नाम दान या भिक्षुक का जो धर्म है वो सब नष्ट हो जाता है। <coughs> चार दिन बाद सारी नियम टूट जाते हैं, क्योंकि तमोगुण का स्वभाव है तो बुद्धि में अप्रकाश। तेरह बटे तेरह है ना, चौदह बटे तेरह है। ये तमोगुण आकर के अंधकार कर देता है बुद्धि में और अप्रवृत्ति हो जाती है। अप्रवृत्ति माने उस मार्ग पर चलने से रोक देता है, अच्छे मार्ग पर। कोई कोई होते हैं जो सदा एक सजीवन रहता है। जैसे हमारे यहाँ वीर बाबा थे, जब तक जीवन में रहे जीते रहे, अकेले जाते थे, एक कोस दूर डबहारा, रात में और पानी बरसते में जाते और आते, और फिर श्री जी के मंदिर जाते, रात भर जागते। ऐसा कोई साधु नहीं आया तक आया। उनका नाम था वीर बाबा। बाकी जितने थे उस ऊंचाई पर नहीं पहुंच पाए। और एक रस उनका जीवन सदाचार संयम में बीता, भिक्षा में बीता। तो वैसा तो सबका नहीं होता है, क्योंकि बुद्धि में अब प्रकाश आ जाता है और अब प्रवृत्ति हो जाती है और प्रमाद हो जाता है। ये सब चीज़ें जीवन में लाखों बार आती हैं। तो यहाँ पर भगवान कह रहे हैं कायेन मनसा बुद्ध्या, शरीर से, मन से, बुद्धि से, यथा केवल इंद्रियों से ही कर्म करना है आत्मशुद्धि के लिए। प्रमाद मोह बढ़ जाए, गंदगी बढ़ जाए, अंधकार बढ़ जाए, होता भी यही है। हम जैसे लोग साधु बनते हैं तो तामस त्याग की ओर चले जाते हैं, कर्म से भागते हैं। और ये बात हम अनुभव से बता रहे हैं। साठ साल से हम यहाँ रह रहे हैं। एक आध व्यक्ति कोई भले वीर बाबा जैसे लोग एक रहनी में रहे, नहीं तो बाकी तो कोई नहीं रहा।
इसलिए प्रहलाद जी ने कहा, ऐसे लोगों की बुद्धि कृष्ण में नहीं लग सकती। सात पाँच तीस, मतिर्न कृष्णे परतः स्वतो वा विधोप्य पद्येत गृह व्रतानाम अदांत गोभीर विशताम तमिश्रम पुनः पुनश्चर्वित चर्वणानाम। जब तक मति नैशाम मतिस्तावद उरुक्रमांघिन, वहीं तीस के नीचे शायद बत्तीसवां संख्या है, भगवान के चरणों को छू नहीं सकती। स्पृशत्यनर्था पगमो यदर्थ, तब तक अनर्थ नहीं जाएंगे। मही साम पाद रजोश भी निष्किंचना नाम न प्रणीत यावत। निष्किंचन महापुरुषों का संग हो, उनके चरण रज में स्नान किया जाए, यानी उनको समर्पण किया जाए, उन्हीं की समर्पण माने निर्देश से कार्य किए जाएं, मन बुद्धि या इंद्रियादि। तो इसलिए कायन मनसा बुद्धिया केवल इंद्रियपि इस साधक के लिए जरूरी है, तभी आत्मशुद्धि होगी, नहीं तो नहीं होगी। जय श्री राधे।